हेलो फ्रेंड, देखिए आज हम लाए हैं बगैर गन्ने के ganne ka juice बनाना और ये घर पे इतना टेस्टी बनता है, आप ज़रूर एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसके लिए देखिए मैंने दो ये नींबू ले लिए हैं और ये पचास ग्राम समथिंग मैंने गुड़ ले लिया है। अब ये गुड़ से ही मैं बनाऊंगी। और देखिए ये थोड़ा मैंने दो चम्मच समथिंग मैंने ये काला नमक ले लिया है। और मैं सबसे पहले ये गुड़ के लिए छोटे-छोटे पीस कर लूँगी मैं चाकू से, और इससे बिल्कुल वही फ्लेवर आएगा जो हम ganne ka juice पीते हैं। और देखिए इस गुड़ के लिए मैंने ये ग्राइंडर जार में डाल दिया है। अब देखिए इसके बाद में हम ये पुदीना ले लेते हैं। पुदीना को मैंने साफ धुल लिया था। धुलने के बाद में छोटी-छोटी मैं थोड़ी पत्तियां ले लूँगी इसकी, ज़्यादा नहीं डालेंगे हम, चार पांच इसकी पत्तियां डाल लेंगे हम। जो ऊपर से जो कली आती हैं वो हम डाल देते हैं। देखिए बस मैंने इतना सा पुदीना डाला है, इससे गन्ने में, गन्ने के जूस में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। इसमें सिर्फ आधा चम्मच से भी कम मैंने काला नमक डाल दिया है, सेंधा नमक इसे बोलते हैं। और इसमें मैंने नींबू इस तरह से मैं काट लूँगी। अब मैं नींबू, दो नींबू इसमें डाल दूँगी। अब देखिए इसमें नींबू का रस मैं डाल देती हूँ। अब इसी तरीके से मैंने नींबू का रस भी डाल दिया है, दो नींबू डाल दिए हैं इसमें। और मैं थोड़ा सा इसमें एक गिलास में पानी डाल दूंगी और थोड़े से आइस क्यूब होते हैं ये मैं डाल देती हूँ। तीन चार मैंने आइस क्यूब डाल दिए हैं। अब देखिए ये अब डालने के बाद हम ढक्कन को बंद कर देते हैं और बहुत बारीक करके हम इसे पीस लेंगे। अब देखिए मैं आपको भी दिखाती हूँ। ये देखना बहुत अच्छे से मैंने पीस लिया है। अब मैं एक छन्नी से गिलास में छान लेती हूँ। आप ज़रूर घर पे ट्राई करिएगा, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, बिल्कुल गन्ने के जूस जैसे आएगा। अब देखिए अब हमारा ये दो ग्लास बनके तैयार हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा मैंने ऊपर से एक एक आइस क्यूब डाल दिया है। अब देखिए इसमें एक एक दो दो डालने के बाद में थोड़ा सा मैंने इसमें अच्छा लगने के लिए मैंने थोड़ी सी पुदीना की पत्तियां डाल दी हैं, थोड़ा सा लेमन। अब ये हमारा तैयार हो गया है बगैर ganne ka juice घर पर बनाना। हमारे गन्ने नहीं भी हो तो घर पे आसानी से बन सकता है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा, अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।